नमस्कार, मैं दीपक स्वागत करता हूं आपका GYAN LEARNERS पर। और आज हम स्टूडेंट इस वीडियो में देखेंगे आपका class 12 maths में जो आपका चैप्टर नंबर 5 चल रहा है, ठीक है, chapter number 5 continuity and differentiability में एक्सरसाइज 5.1 कर रहे थे और मैं आपको क्वेश्चन नंबर 29 तक कंप्लीट बता चुका हूं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो प्लीज़ आप वो वीडियो जरूर देखें। एंड स्टूडेंट आई होप आप हमारे सारे वीडियो आपको पसंद आ रहे हैं। अगर पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को जरूर Subscribe करें और share और लाइक करना मत भूलिएगा। चलिए पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 30, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। Find the values of A and B. हमें किसकी वैल्यू निकालनी है? ए एंड बी की वैल्यू निकालनी है such that the function defined by, जो फंक्शन है वो इस तरीके से आपको दे रखा है कि फंक्शन क्या है, f x equal to five है if x is less than equal to 2। दूसरा फंक्शन है a x plus b if, ये कब लेना है ये वाला function, when x is greater than 2 but less than 10। And ये 21 वाला फंक्शन कब लेना है आपको, if x is greater than equal to 10, कि जो x का वैल्यू वो किससे बड़ा होगा और किसके इक्वल होगा, 10 के इक्वल होगा। इज अ कंटिन्यूअस फंक्शन, खुद ही कह रहा है कि find the value of A and B, हमें ए और बी की वैल्यू निकालनी है such that the function defined by की, कि इस तरीके से जो फंक्शन दे रखा है आपको इज अ कंटिन्यूअस फंक्शन। तो आपको इसमें Continuity चेक नहीं करनी, खुद ही कह रहा है कि जो फंक्शन है f x is a continuous function, ठीक है। जब कंटिन्यूअस है इसका मतलब left hand limit, right hand limit और फंक्शन की वैल्यू उस पॉइंट पे, सपोज करो सी पॉइंट है, ये तीनों के तीनों क्या होने चाहिए, इक्वल होने चाहिए। तो फंक्शन कंटिन्यूअस है तो 100% ये क्या चीज होगी, तो इक्वल होना चाहिए। डन है बात। तो चलिए अब सवाल है कि हम ए और बी का वैल्यू के लिए ऐसा क्या करें कि ए और बी की वैल्यू हमको निकलते हुए दिखाई दी, तो हम कहां पर Continuity निकालेंगे, ठीक है। तो मुझे यहीं से दिख रहा है, एक तो 2 है देखिए, क्योंकि x का वैल्यू लेस देन यहाँ पे 2 है, यहाँ पे भी x का वैल्यू क्या है, ग्रेटर देन 2 है। तो एक तो 2 पर करिएगा इसको, एक इक्वेशन वहां से बनाएंगे अब, और एक कीजिएगा इसको 10 पे चेक, क्यों, क्योंकि यहाँ पे x is less than 10 भी है and x is greater than 10 भी है, यानी कि एक जहां पे लेस देन होगा वहां पे आपका लेफ्ट हैंड लिमिट काम आ जाएगा और जहां पे ग्रेटर देन है वहां पे आपका राइट हैंड लिमिट काम आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए पहले x2 पे चेक करते हैं, ठीक है। ध्यान रखना हम at x equal to 2 पर ले रहे हैं, तो x इक्वल टू 2 पर आपका जो f ऑफ x है यानी कि फंक्शन है वो क्या नोट होगा, x का वैल्यू 2 यहाँ पर है, देखिए x is equal to 2, तो क्या नोट कर लेंगे फंक्शन 5। तो अगर आप मैं x की जगह 2 पुट कर दूं तो फिर भी क्या रहेगा, ये 5 ही रहेगा। कोई प्रॉब्लम है जी यहां तक? कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब निकालेंगे, मैंने कहा कौन सी limit, right hand limit. Right hand limit क्या होगी, limit x tends to या अप्रोचेस टू बोल सकते हैं आप, टू ऊपर क्या होगा माइनस, क्योंकि लेफ्ट हैंड के लिए नेगेटिव सिंबल आता है एफ ऑफ एक्स, यानी कि जो एक्स की वैल्यू है वो टू से कुछ लेस होगी, ठीक है, लेस देन यानी कि होगी ना, क्योंकि लेफ्ट हैंड लिमिट है ना भाई। अगर हम टू पे कर रहे हैं इसको कि ये टू है ना, यहाँ पे सपोज करो यहाँ पे टू है, तो लेफ्ट हैंड लिमिट इधर होगा यानी कि कुछ लेस होगा, और राइट हैंड लिमिट इधर होगा यानी कि कुछ बढ़ेगा। और कितना लेस और कितना बढ़ता है, एच, कितना करते हैं हम एच, तो यानी कि यहाँ पे x की वैल्यू टू से कुछ लेस होगी, तो x की वैल्यू टू से लेस कहाँ पर है, x की वैल्यू टू से लेस यहीं पर है, यानी कि x is less than two यही होगा। तो आपका जो एफ एक्स है यानी कि जो फंक्शन होगा इस समय आपका नोट होगा वो क्या होगा, फाइव ही होगा। बात क्लियर हो रही, फाइव क्यों उतारा हमने, क्योंकि यही इसको मतलब सेटिस्फाइड कर रहा है, यही फाइव इसको सेटिस्फाइड करेगा। तो देखिए इसमें बेवजह जो है वो रखने की कोई जरूरत ही नहीं है। क्या चीज, जैसे हम रखते हैं ना कि x की जगह क्या रखते हैं हम, टू माइनस एच रखते हैं, तो इसकी कोई खास जरूरत इसमें नहीं है, इसमें जरूरत नहीं है। क्यों, क्योंकि ये कांस्टेंट फंक्शन है, तो इसमें x तो कहीं है ही नहीं, तो आप रिप्लेसमेंट या जो सब्स्टिट्यूट है वो कहाँ करोगे, तो इसमें सब्स्टिट्यूट कहीं होगा ही नहीं। तो सीधा सीधा इसका आंसर फाइव लिख दीजिए, क्योंकि कांस्टेंट है, बेवजह टाइम पास क्यों करना है इसमें, ठीक है। चलिए अगला निकालते हैं इसका राइट हैंड लिमिट। तो राइट हैंड लिमिट निकालिएगा, इसका लिमिट यहाँ पे आ जाएगा x tends to to और ऊपर आ जाता है प्लस, राइट हैंड के लिए यानी कि टू से कुछ ज़्यादा वैल्यू होगी x की, वो वाला हम नोट करेंगे, ठीक है। किसका, एफ ऑफ एक्स का वैल्यू, तो टू प्लस यानी कि टू से ग्रेटर देन कहाँ पे एक्स का वैल्यू, टू से ग्रेटर देन यहाँ पे देखिए x is greater than two यहाँ पर है, तो ये वाला फंक्शन नोट हो जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे उतार लेंगे हम ए एक्स प्लस बी। अब यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करेंगे तो चल जाएगा काम। क्या करते हैं, सब्स्टिट्यूट, x की जगह क्या रखेंगे, टू प्लस, कितना प्लस मैंने कहा एच, ये तो खपा ही नहीं, इसकी तो कोई जरूरत ही नहीं है, सीधा सीधा फाइव उतर गया। अब x का वैल्यू क्या रखेंगे आप, टू, क्योंकि Continuity टू पर ही इसकी हम देख रहे हैं, तो two plus h, h two minus two zero, यानी कि h का वैल्यू जीरो हो गया। तो आपकी जो लिमिट है, यानी कि कहने का मतलब जब आप लिमिट लिखेंगे, लिमिट यहाँ पे आप लिमिट लिखेगा तो आपका यहाँ पे हो जाएगा h tends to zero, यानी कि h zero की तरफ जा रहा है। और जब कब, जब x की जगह आपने क्या रखेंगे, टू प्लस एच रखते हैं। ध्यान रखना लिमिट पता ना क्यों चेंज करते हैं, लिमिट इसलिए चेंज करते हैं हम क्योंकि हम x का वैल्यू क्या कर रहे हैं, रिप्लेस कर रहे हैं, यानी कि उसकी जगह कुछ और हम सब्स्टिट्यूट कर रहे हैं, यानी कि जब h में आ गया तो लिमिट भी h की ही होनी चाहिए। अब लिमिट रख दो सीधा सीधा, h की जगह क्या रख देंगे आप, h की जगह आप जीरो पुट कर दो, तो प्लस बी, ठीक है, तो टू प्लस जीरो आपका टू ही होगा, यानी कि टू ए प्लस बी, क्या हो गया जी आपका टू ए प्लस बी आपका यहाँ पर हो गया है, ठीक है। तो ये आपकी कौन सी लिमिट निकल गई, राइट हैंड लिमिट। अब आपको पता है मैंने कहा कि सिंस सिंस जो फंक्शन है, फंक्शन आपका जो फंक्शन है, ठीक है, एफ एक्स इज A continuous function. कैसा फंक्शन है जी? कंटिन्यूअस फंक्शन है। तो जब कंटिन्यूअस फंक्शन है जी तो आपको अभी बताया मैंने, यहाँ पे इतने सारे क्वेश्चन कर लिए हैं तो आपको 100% आ गया होगा कि लेफ्ट हैंड लिमिट इक्वल होता है किसके, राइट हैंड लिमिट के, और इक्वल होता है किसके, फंक्शन की वैल्यू, यानी कि किस पर, टू पर। तो लेफ्ट लेफ्ट हैंड लिमिट कितनी है, फाइव है, तो यहाँ पे फाइव रख दो। राइट हैंड लिमिट कितनी है, ये निकालिए अभी, टू ए प्लस बी निकाला, एफ टू कितना है, फाइव है। तो देखिए तीनों को लेने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये भी फाइव है, ये भी फाइव है, तो यानी कि टू ए प्लस बी केवल इतना इतना ले लो, left hand limit equal to right hand limit को ले लो। तो हम दो टर्म्स ले रहे हैं, ये वाला कि two a plus b equal to five, भाई five equal to two a plus b या two a plus b equal to five, this is your equation number first, ठीक है। अब two a plus b equal to five इधर से ले लो या इधर से ले लो, बात एक ही है क्योंकि फाइव और फाइव दोनों एक ही चीज है। तो two a plus b equal to five या ये इक्वल टू ये, तो एक इक्वेशन तो आपकी यहाँ से बन गई। एक इक्वेशन आप दूसरे जगह से बनाओगे, अब वो इक्वेशन आपकी कहाँ से बनेगी, क्योंकि दूसरा पॉइंट भी देखिए टेन भी दिख रहा है आपको, यानी कि अब यही चीज हम किस पे फॉलो करेंगे, आपका टेन पर भी फॉलो करेंगे। तो हम लिखेंगे at x equal to ten पर, ठीक है। तो देखिए एफ ऑफ एक्स आपका क्या नोट होगा, एक्स इक्वल टू टेन पर जो फंक्शन है वो क्या नोट होगा, तो x इक्वल टू टेन पे ही होगा। देखिए x इक्वल टू टेन यहाँ पे, यानी कि आपका फंक्शन नोट हो जाएगा ट्वेंटी वन, ठीक है जी। x की जगह आप टेन प्लेस करेंगे तो फिर भी ये ट्वेंटी वन ही रहेगा क्योंकि कांस्टेंट फंक्शन है। डन है बात। अब हम क्या निकालेंगे, लेफ्ट हैंड लिमिट इसकी निकाल देंगे, ठीक है। तो लेफ्ट हैंड लिमिट निकालेगा, बहुत आसान है क्वेश्चन, आपको दिख रहा होगा अभी तक। लिमिट x टेंड्स टू किस पे कर रहे हैं, टेन पर, ऊपर माइनस कर देंगे यानी कि कुछ वैल्यू कम होगी, x is less than ten होगा इसका मतलब, ठीक है। तो limit x tends to ten और ऊपर माइनस, यानी कि x is less than ten, यानी कि x का वैल्यू वो टेन से कुछ माइनस होगा, यानी कि कुछ कम होगा। तो x लेस देन टेन कहाँ पर है, यहाँ पे देखिए x is less than ten यहाँ पे क्या, ए एक्स प्लस बी। तो आप यहाँ पे क्या नोट कर लेंगे जी, ए एक्स प्लस बी आप नोट कर लेंगे, ए एक्स प्लस बी। अब यहाँ पे आप सब्सटीट्यूट करेंगे क्या, x की जगह क्या रखेंगे, टेन माइनस, कितना माइनस, h माइनस, ठीक है। h is a very small value, ठीक है जी। तो यहाँ पे आप x की जगह क्या प्लेस कर दे, टेन, क्योंकि हम टेन पर ही Continuity दिखा रहे हैं, ठीक है। H इधर आया plus ten minus ten zero, तो जब आप x की जगह ये रखोगे तो आपकी लिमिट चेंज हो जाएगी। लिमिट क्या हो जाएगी आपकी, h tends to zero, a x की जगह क्या रखेंगे, टेन माइनस एच और प्लस क्या है जी, b चल रहा है। डन है बात, लिमिट रख दो बस, a h की जगह क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा प्लस बी, तो टेन ए, ठीक है, टेन माइनस जीरो टेन ही तो आएगा, टेन ए plus b, ये हो गई आपकी कौन सी limit, this is left hand limit. अभी काम नहीं हुआ है, ठीक है, वैसे बन जाएगा इतने में भी, चलिए कोई बात नहीं, राइट हैंड लिमिट भी निकालो, वैसे जरूरत है नहीं राइट हैंड लिमिट की मेरे हिसाब से, क्योंकि लेफ्ट हैंड लिमिट और आप ये निकाल चुके हो ना, तो कंटिन्यूस फंक्शन है, तो इतना 21 इक्वल टू ये हो जाएगा, आपकी दूसरी इक्वेशन बन जाएगी, ठीक है, यहीं पे आपकी इक्वेशन बन जाएगी, वैसे जरूरत मैंने कहा है नहीं, तो चलिए निकालना चाह रहे हो निकाल दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। Limit x tends to 10 और ऊपर प्लस आएगा ना, यानी कि 10 प्लस, यानी कि 10 से ज़्यादा वैल्यू लेंगे हम किसकी, यहाँ पे फंक्शन की। तो x is greater than 10 कहाँ पर है, x 10 प्लस मतलब 10 से ज़्यादा है, तो x is greater than 10 यहाँ पे ये वाला फंक्शन उतरेगा। 21 हम नोट करेंगे, क्या नोट करेंगे जी यहाँ पे, फंक्शन की value limit x tends to 10 plus यहाँ पे हो जाएगा 21, तो सीधा 21 ही आएगा, क्यों, क्योंकि कांस्टेंट है, बेवजह रिप्लेसमेंट मत करो, सब्स्टिट्यूट मत करो, बेवजह 10 प्लस एक्स रखे कहीं फायदा है ही नहीं, क्योंकि x दिख ही नहीं रहा है, ठीक है। तो अब यहीं पे फिर कि भाई एफ एक्स क्या है, since f x is a continuous function, की फंक्शन क्या है आपका कंटिन्यूअस है, कंटिन्यूअस फंक्शन है, तो जब कंटिन्यूअस फंक्शन है तो हमको पता है लेफ्ट हैंड लिमिट किसके इक्वल होता है, राइट हैंड लिमिट का, और उस फंक्शन की वैल्यू किस पर, 10 पर, क्योंकि 10 पर ही तो हम निकाल रहे हैं। तो लेफ्ट हैंड लिमिट तो ये निकाला आपने 10 a plus b, right hand limit अभी निकाला आपने 21 और एफ टेन यानी कि एफ ऑफ टेन आपका वही है 21, तो इसीलिए बोला था कि काम हो गया था, लेकिन हमने ऐसे निकाल दिया राइट हैंड लिमिट। तो आपकी एक इक्वेशन यहाँ से बन जाएगी, क्या बनेगी जी, ये वाली ten a plus b equal to twenty one, कोई भी 21 ले लो, सब एक ही है, ठीक है। ये बन गया आपकी इक्वेशन नंबर 2। तो अब आप करेंगे solving equation first and second, ठीक है, solving equation first and equation second. अब देखिए इक्वेशन फर्स्ट और इक्वेशन सेकंड को आप सॉल्व करोगे। अच्छा जी, इक्वेशन फर्स्ट क्या है आपकी, ये देखिए टू ए प्लस, ये है sorry two a plus b equal to five है, ठीक है जी, two a plus b equal to five, two a plus b equal to five, this is equation number first, ठीक है। और सेकंड इक्वेशन ये है आपकी ten a plus b equal to twenty one, equation number two. इनको आपने सॉल्व करना है। तो देखिए सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आप कीजिए बढ़िया सा मेथड बाय एलिमिनेशन मेथड, ठीक है। एलिमिनेशन आपने ये मेथड बहुत अच्छी तरह से पढ़ा होगा आई होप, ठीक है, क्लास टेंथ में था ये एलिमिनेशन मेथड। इससे हम इनको सॉल्व कर सकते हैं किन्हीं भी दो लीनियर इक्वेशन को। पेयर है ना, देखिए आपने टेंथ में एक्स वाई रहा होगा, यहाँ पे एक्स था यहाँ पे वाई था, तो आपको पता है कैसे सॉल्व करते हैं, ठीक है, दो लीनियर इक्वेशन को। तो हम एलिमिनेशन मेथड इसलिए कर रहे हैं क्योंकि मुझे दिख रहा है कि यहाँ पे बी वाला कैंसिल हो जाएगा, क्या करने पर, सब्ट्रैक्ट करने पर। अगर मैं सब्ट्रैक्ट कर दूं, अब देखिए वन में से टू सब्ट्रैक्ट करो या टू में से वन सब्ट्रैक्ट करो, बात एक ही है। देखिए जिसकी कैलकुलेशन अच्छी है उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। देखिए प्लस का माइनस का हो गया, प्लस का माइनस का, प्लस वाला माइनस का, ठीक है जी।
एलिमिनेशन मेथड है, सिंपल मेथड है, ठीक है। आप मैंने कहा वन को ऊपर लिखो या टू को ऊपर लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। देखिए मैंने बी से बी डायरेक्ट कैंसिल हो गया, एलिमिनेट कर दिया, ठीक है। तो आप two a minus ten a कितना हो गया, माइनस का एट ए हो गया, एंड फाइव माइनस क्या करेंगे आप, ट्वेंटी वन, तो कितना आएगा, माइनस का सिक्सटीन हो जाएगा, माइनस से माइनस कैंसिल, तो ए का वैल्यू हो गया आपका सिक्सटीन अपॉन एट, माइनस से माइनस कट गया ना, ठीक है, एट टू जा सिक्सटीन, कितना जी, एट टू जा सिक्सटीन, यानी कि आपका ये ए का वैल्यू आ गया टू। अब देखिए इस ए का वैल्यू, ठीक है, a put on equation number, put on equation number कहाँ पे रख दीजिए, फर्स्ट में, इस इक्वेशन में रख दीजिए, क्योंकि ये थोड़ा सरल लग रही है। अब वन में रख लो, टू में रख लो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो टू ए, ए का वैल्यू क्या है यहाँ पे, ये ए का वैल्यू अभी निकाला टू, एंड प्लस कितना है b, plus b equal to five, यही है ना इक्वेशन नंबर फर्स्ट। यहाँ पे इसको सॉल्व करते हैं, टू टू जा four plus b equal to five, ठीक है जी। यहाँ से और सॉल्व करेंगे तो बी का वैल्यू कितना आ जाएगा, फोर उधर गया माइनस हो जाएगा, फाइव माइनस फोर यानी कि बी का वैल्यू हो गया वन। तो हम यहाँ पे बोलेंगे क्या, सो ए का वैल्यू आ गया टू एंड बी का वैल्यू आ गया वन। तो यही पूछ रहा था इसमें कि भाई मुझे ए और बी का वैल्यू निकाल के बताओ, ठीक है। तो इस तरीके से हमने ये क्वेश्चन आसानी से कर लिया, ठीक है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की और। तो चलिए हमने क्वेश्चन नंबर 31 नोट कर लिया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 31 बढ़ते हैं। ये कह रहा है so that the function defined by f of x equal to cos x square is a continuous function, ठीक है। हमें शो करना है कि आपको जो ये फंक्शन दे रखा है f of x equal to cos x square, ठीक है, यानी कि जो यहाँ पे एंगल है कॉस का वो एक्स स्क्वायर है, ये आपको कंटिन्यूअस फंक्शन दिखाना है। तो देखिए 100% ये कंटिन्यूअस फंक्शन है, क्योंकि x क्या आपका पॉलिनोमियल है और जब कॉस लगेगा तो वो भी एक कंटिन्यूअस ही आता है, ठीक है। तो 100% कंटिन्यूअस है और एक ही फंक्शन है, तो आपको इतना बड़ा लेने की जरूरत नहीं है, left hand limit right hand limit ये करने की जरूरत नहीं है। आपको बताया था जो शुरू शुरू के क्वेश्चन थे वो हमने कैसे किए थे, सिंपली हमने ऐसे किए थे कि हमने एक तो एफ ऑफ सी निकाल दिया था, क्योंकि हम जनरली सी पर चेक करते हैं ना, किस पे चेक करते हैं, सी पर। अगर कोई पॉइंट नहीं दिया है तो हम सी पर करते हैं। तो पहले हम एफ सी निकाल लेते हैं, एफ सी का वैल्यू, ठीक है, यानी कि एक्स जगह सी पुट कर देंगे उस फंक्शन में, क्योंकि जब सिंगल फंक्शन होता है ये तो हम तब करते हैं यूज जब टू और मोर फंक्शन हो, दो या दो से ज्यादा फंक्शन हो, तब हमें left hand limit right hand limit वाला मेथड लगाना पड़ता है। ये सेकंड मेथड है कंटिन्यूअस चेक करने का। पहला सिंपल वाला यही है, ठीक है, पहला मेथड यही है कि भाई फंक्शन की अगर आपको सिंगल फंक्शन दे रखा है, ठीक है। अब इसमें दूसरा चीज क्या निकालेंगे आप, लिमिट निकाल देंगे। लिमिट निकालिए एक्स टेन सी पर उस फंक्शन एफ एक्स की, ठीक है, ये भी निकाल लीजिए। अब जब ये दोनों इक्वल हो जाएंगे, आपको अच्छी तरह से पता है शुरुआत में हमने फोर टू फाइव क्वेश्चन ऐसे किए हैं कि ये और एफ सी ये दोनों के दोनों क्या हो जाना चाहिए, इक्वल हो जाना चाहिए। अगर ये इक्वल हो गए तो समझो फंक्शन कंटिन्यूस है। तो यही वाला मेथड करेंगे इसमें सिंपल, क्योंकि सिंगल फंक्शन है, ठीक है। तो चलिए हमें इसको कहाँ पे चेक करना, आपने ध्यान रखना, आपको एक्स एफ एक्स दे रखा है, हम इसको चेक करते हैं let At x equal to कहाँ पर, सी पर। अब क्योंकि हमें पता नहीं है ना कि किस पॉइंट पे चेक करना है, तो सी मान लो, और सी क्या है, c belongs to any real number, ठीक है, सी क्या है, कोई भी एक रियल नंबर है। तो सबसे पहले हमने कहा इस पर इसकी वैल्यू निकालोगे आप, ठीक है। तो चलिए f of x equal to cos x square है, तो सबसे पहले मैंने क्या कहा at x equal to c, यानी कि एक्स जगह सी पुट कर दो, तो कॉस यहाँ पे कितना हो गया, एक्स जगह सी, तो सी स्क्वायर डन है, कोई प्रॉब्लम। अगला आप लिमिट निकाल दो, मैंने कहा लिमिट एक्स टेंड्स टू किस पर, सी पर, फंक्शन एफ ऑफ एक्स, तो limit x tends to c f of x का वैल्यू क्या है, ये आपका फंक्शन है, that is cos x square, ठीक है। अब सीधा एक्स जगह क्या पुट कर दो, सी पुट कर दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आप खुद देखिए एफ सी भी यही आ रहा है, बात समझ में आ रही, इसको चाहे तो क्वेश्चन फर्स्ट मान लीजिए, limit x tend to c f x भी यही आ रहा, cos c square same value आ रही है, तो इसका मतलब हम बोल सकते हैं फ्रॉम कहाँ से, from equation first and second, ठीक है, from equation first and equation number कहाँ से, सेकंड से। क्या दिख रहा है हमें कि जो लिमिट है, limit x tends to c पर जो एफ एक्स है वो किसके इक्वल आ गया, एफ सी के इक्वल आ गया, एफ सी के इक्वल आ गया, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे क्या चीज, सो जो आपको गिवन फंक्शन है, so f x is a continuous function, ठीक है, अ कंटिन्यूअस, कैसा फंक्शन है, कंटिन्यूअस फंक्शन है, कहाँ पर, at x equal to c पर, and c belong to R, c कहाँ से बिलोंग कर रहा है, रियल नंबर से बिलोंग कर रहा। तो सिंपल तरीके से हमने इसको कर दिया, बेवजह कोई डिफिकल्ट तरीका मत करिए, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं next question, same as it is है, so that the function defined by this f x equal to, आपको पता है मॉडुलस लगा रखा है, मॉड है, ठीक है, cos x is a continuous function, ठीक है, तो कॉस एक्स तो कंटिन्यूअस होता ही है, उसका मॉड भी कंटिन्यूअस ही होता है। सेम करेंगे वही सेम ऊपर जैसे किया था, at x equal to c पर एंड सी बिलोंग टू कहाँ से, रियल नंबर। तो एफ ऑफ एक्स आपको सिंपल एक ही दे रखा है, तो यही इसी तरीके से करेंगे, एक्स जगह क्या प्लेस कर दें, सी, तो यहाँ पे कॉस क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा मॉड के अंदर, कोई प्रॉब्लम चाहे तो इक्वेशन नंबर फर्स्ट मान लीजिए, मैंने कहा अगर आप मानना चाह रहे हैं तो। अगला क्या निकालोगे आप, लिमिट एक्स टेंड्स सी पर उस फंक्शन की लिमिट निकालोगे, ठीक है। तो limit x tends to c and function f x क्या है आपका, मॉड कॉस एक्स है, ठीक है जी। एक्स जगह क्या रख देंगे आप, सी प्लेस कर दो, तो आ गया कॉस सी आ गया बस। This is your equation number two. F C B mod cos c and limit of x tends c पर एफ एक्स का लिमिट भी वही आ रहा, मॉड कॉस सी सेम आ रहा। तो हम लिख सकते हैं फ्रॉम कहाँ से, from equation number first and equation number कहाँ से, सेकंड से। क्या दिख रहा है हमें कि भाई जो लिमिट है एक्स टेंड्स टू सी पर किसकी, जो फंक्शन है एफ एक्स, वो किसके इक्वल आ गया, एफ सी के इक्वल आ गया। एफ सी मतलब ये जो अभी मैंने बताया कि शुरुआत के एक दो तीन चार लगभग फोर टू फाइव क्वेश्चन हमने इसी मेथड से किए हुए हैं, ठीक है, क्योंकि सिंपल सिंगल फंक्शन होता तो यही मेथड अच्छा रहता है, ठीक। तो सो हम बोल सकते हैं so फंक्शन यानी कि जो आपको गिवन फंक्शन है एफ एक्स इक्वल टू आप लिख सकते हैं बल्कि पूरा mod cos x, mod cos x is a continuous function. कैसा फंक्शन है? कंटिन्यूअस फंक्शन है। कहां पर है आप ये भी बता सकते हैं, ठीक है, at x equal to c पर and c belong to real number. बोलिए कहीं पे दिक्कत आ रही है? बिल्कुल आसान तरीके से मैं आपको बता रहा हूं, छोटे छोटे क्वेश्चन है इसलिए हम फटाफट कर भी दे रहे हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 33 पे आते हैं। Examine that sine mod x is a continuous function. हमें एग्जामिन करना है, मतलब वही बात है, चेक करना है कि यह फंक्शन कंटिन्यूअस है। देखिए लैंग्वेजेस का खेल है, कहीं पे एग्जामिंग बोला, कहीं पे सो that बोला, कहीं पे चेक करने के लिए बोला है, सब कुछ जो है लैंग्वेज का खेल है, बाकी कुछ नहीं है। बाकी जैसा अभी तक आप कर रहे हो वैसे ही इसको करना है। तो देखिए इसमें एफ ऑफ एक्स तो माना ही नहीं है इसने, तो हम मान लेते हैं क्या दिक्कत है। Let f of x equal to sine mod x, हमारे पास मान लीजिए ये फंक्शन है। डन है बात। तो यहाँ पे हम किस पे चेक करेंगे, मैंने कहा let x equal to c पर इसकी Continuity हम चेक करें, and c belong to real number, any real number, ठीक है जी, बात क्लियर हो रही है। तो आप यहाँ पे x जगह c प्लेस कर दें, मैंने कहा तो आप एफ सी, तो साइन क्या रख दें, x जगह c प्लेस कर देंगे। This is equation number first. आप दूसरा क्या निकालेंगे, मैंने कहा आप लिमिट निकाल दें, लिमिट x टेंड्स सी पर एफ एक्स यानी कि फंक्शन की वैल्यू, तो limit x tends to c, f x का वैल्यू क्या है, साइन मॉड एक्स, तो यहाँ पे साइन एक्स की जगह क्या रख देंगे, सी। इक्वेशन नंबर टू, ठीक है जी, इक्वेशन नंबर टू। तो हम यहाँ पे लिखेंगे from equation first and equation second से हमें क्या दिख रहा है, हमें ये दिख रहा है इक्वेशन फर्स्ट एंड सेकंड से कि ये एफ सी भी वही आ रहा और ये भी वही आ रहा, सेम वैल्यू, यानी कि limit x tends to c पर जो एफ एक्स की लिमिट है और जो सी पर वैल्यू है फंक्शन की एफ सी, ये दोनों इक्वल है। तो हम बोलेंगे सो आपका जो फंक्शन है f x, f x equal to यानी कि ये साइन, आप लिख सकते हैं फंक्शन बल्कि पूरा इज अ कंटिन्यूस। कैसा है जी, कंटिन्यूस है, ध्यान रखना ये कंटिन्यूस आ गया ये भी, तो 100% आना ही चाहिए था continuous function. Continuous function at x equal to कहां पर जी, c, and c belong to real number, और सी कहां से बिलोंग कर रहा है, मैंने कहा रियल नंबर से बिलोंग कर रहा है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, क्वेश्चन नंबर 34, ठीक है, that is a last question of this exercise, right. तो चलिए पढ़ते हैं, find all the points of discontinuity. हमें सारे पॉइंट निकालने हैं, कौन से, डिसकंटिन्यूटी के ऑफ एफ, यानी कि जो फंक्शन है डिफाइंड बाय ये, ये फंक्शन आपका f of x equal to, ध्यान दीजिए फंक्शन है f of x equal to Mod x minus mod x plus one. अब देखिए मॉड का मतलब होता है कि ये वैल्यू कुछ भी रख लो, एक्स का वैल्यू हमेशा ये कैसी वैल्यू देगा आपका, पॉजिटिव वैल्यू देगा, ठीक है। मॉड का मतलब ये होता है। ऐसी ये भी मॉडुलस फंक्शन है, दोनों के दोनों आपके मॉडुलस फंक्शन है, दोनों के दोनों पॉजिटिव आएंगे। अब ध्यान दीजिए कि मैंने आपको जनरली बता ही रखा है कि मॉडुलस फंक्शन क्या होते हैं, कंटिन्यूअस होते हैं। ये भी मॉडुलस फंक्शन है, ये भी मॉडुलस है, ये भी कंटिन्यूअस होगा और ये भी कंटिन्यूअस ही होगा। तो अब माइनस क्या होगा सर फिर, ठीक है, सवाल ये होता है कि ये कंटिन्यूअस है, ये कंटिन्यूअस है। तो देखिए मैंने आपको बताया था जब मैं बेसिक कंसेप्ट का आपको वीडियो पढ़ा रहा था, बता रखा पूरा, पेज नंबर 156 है, NCERT बुक है मेरे पास, ये देखिए ध्यान से, ठीक है। देखिए ये सारे फंक्शन क्या होते हैं, कंटिन्यूअस होते हैं। एफ प्लस जी यानी कि एक फंक्शन एफ है और दूसरा फंक्शन जी है, तो अगर ऐड करोगे तो भी कंटिन्यूअस होगा, कहाँ पर, सी पर। अगर माइनस करोगे तो भी कंटिन्यूअस होगा, अगर इंटू करोगे तो भी कंटिन्यूअस होगा, राइट, ठीक है। डिवाइड करेंगे फिर भी कंटिन्यूअस होगा, लेकिन ये नीचे वाला फंक्शन जीरो नहीं होना चाहिए। तो प्लस माइनस करोगे फिर भी मतलब कंटिन्यूअस होगा। तो माइनस करेंगे तो कहने का मतलब हम देख के बता दिया कि ये फंक्शन कंटिन्यूअस ही होगा। तो मैं आपको बिल्कुल सरल तरीका बता रहा हूं, कुछ भी लपड़ झपड़ वाला तरीका नहीं बता रहा हूं। इस इसको अलग अलग फंक्शन मान लो, इसको अलग मान लो, इसको अलग मान लो। लेट कर लीजिए आप, लेट इस वाले को आप मान लीजिए क्या, जी जी ऑफ एक्स, ठीक है, यानी कि जी एक्स मान लीजिए, एंड इसको मान लीजिए आप एच एच ऑफ एक्स, ठीक है, यानी कि एच एक्स मान लीजिए, किसको, एक्स प्लस वन। तो इनका नेगेटिव हमें इस मतलब जो माइनस करेंगे वो भी कंटिन्यूस आएगा। देखना अभी, चलिए अब देखते हैं हम कैलकुलेशन करके, पहले इसको देखते हैं, ठीक है। फर्स्ट ऑफ इसको देख रहे हैं हम, इसको किसको, g of x equal to mod x, इसकी Continuity चेक करते हैं कहां पर, एट एक्स इक्वल टू, जब पॉइंट ना दिया हो तो आप सी मान ले, बिलोंग्स टू आर, जो सी है वो कहां से बिलोंग कर रहा है, रियल नंबर, ठीक है, एनी रियल नंबर से बिलोंग करेगा। तो सिंपल एक फंक्शन है, तो जैसा अभी पीछे बताया था वैसे ही हम इसको करेंगे। सिंपली हम यहाँ पे पहले x का क्या पुट कर देंगे, c पुट कर देंगे, यानी कि आपका ये आ गया। उसके बाद हम क्या निकालेंगे, सिंपली लिमिट निकाल लेंगे, ठीक है, क्या निकाल लेंगे, लिमिट। ध्यान दीजिए लिमिट कहाँ पर निकालेंगे, लिमिट आपका x tends to c पर, फंक्शन f नहीं बल्कि g है यहाँ पे, तो g ऑफ x रख लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो limit x tends to c, g x का वैल्यू क्या रखेंगे, मॉड x, और सिंपल x की जगह क्या पुट कर दें आप, c पुट कर दें, ठीक है जी। अब देखिए यहाँ पे देखिए आपका ये तो हो गया आपका कौन सा, ये हो गया, इसको आप इक्वेशन फर्स्ट मान लीजिए, ठीक है। इसको चाहे तो आप टू और थ्री मान लीजिए या ना चाहे तो कुछ भी ना माने, कोई दिक्कत नहीं है। तो हम देख रहे हैं सिंस आपका लिमिट, ठीक है, x tends to सी पर जो फंक्शन है जी एक्स, वो किसके इक्वल आ गया, जी सी के इक्वल आ गया। सही बात है, जैसे अभी तक हम पीछे करते आ रहे हैं कि भाई अगर किसी पॉइंट सी पर ये लिमिट ऑफ किसी पॉइंट सी पर एफ एक्स की जो लिमिट है और एफ सी यानी कि उस पॉइंट पर उस सी की वैल्यू रखने पर फंक्शन की वैल्यू दोनों इक्वल आ जाए तो फंक्शन कंटिन्यूअस होता है। तो ये equal to B I C mod C और ये भी मॉड सी आ रहा है, ठीक है। तो फंक्शन क्या होगा, तो हम बोलेंगे सो आपका जो जी एक्स है, so g x is a continuous function. कैसा फंक्शन है जी, ये कंटिन्यूअस फंक्शन है। हाँ, तो ये आपका कैसा फंक्शन आ गया, कंटिन्यूअस फंक्शन आ गया। तो देखो ये मैं आपको सिंपल तरीका बता रहा हूँ, बाकी आपको कई और भी तरीके बता सकते हैं कि भाई यहाँ पे मॉड एक्स की वैल्यू ऐसे दो करके भी ले सकते हैं, क्योंकि इसकी वैल्यू हमेशा बड़ी होगी, जीरो या जीरो के इक्वल होगी, ठीक है। तो यहाँ पे एक्स का वैल्यू एक्चुअली ऐसे भी लिखते हैं, कई ऐसे भी बता सकते हैं आपको कि इस तरह से आप दो वैल्यू लीजिए कि एक तो लीजिए एक्स का वैल्यू पॉजिटिव, लेकिन इसको कब लेंगे, when x is greater than equal to zero, और एक लेंगे minus x when x is less than zero. ऐसे ही बता सकते हैं, लेकिन मैं बोल रहा हूँ आप ऐसा ना करें, आप सिंपल जो मैं बता रहा हूँ ना आप वही वाला करें, ये ज़्यादा बेस्ट है, ठीक है। इसको आप छोड़ दीजिए, लंबा पड़ता है बेवजह, सिंपल सा तरीका बता रहा हूँ आपको, ये वाला कीजिए। चलिए ये कंटिन्यूस हो गया। अब हाँ आते हैं हम सेकंड, देखिए पार्ट मैं खुद बना रहा हूँ, एच एक्स ये वाला ले लो, एच ऑफ एक्स, ठीक है। तो एच ऑफ एक्स को लीजिए, मॉड क्या है आपका एक्स प्लस वन है, तो एट कितने पे करेंगे इसको भी, एट एक्स इक्वल टू कितने पे करेंगे इसको भी, सी पर, and c belongs to real number. C कहाँ से बिलोंग कर रहा है, एनी रियल नंबर। तो हम सबसे पहले एक्स जगह क्या पुट कर देंगे, सी पुट कर देंगे। तो यहाँ पे सी पुट कीजिएगा तो सी प्लस वन आएगा, मॉड सी प्लस वन। अब लिमिट निकाल दीजिए इसकी भी, लिमिट क्या, एक्स टेंस टू सी। भाई सी क्या है, जब कोई पॉइंट ही नहीं है तो हम सी मान लेते हैं जनरल, जनरल सी क्या है, एनी रियल नंबर, कोई भी रियल नंबर ले लो, ठीक है। तो एच ऑफ एक्स, ठीक है, तो एच ऑफ एक्स का वैल्यू आपको पता ही है ऊपर, ठीक है, ये मॉड एक्स प्लस वन और एक्स का वैल्यू क्या रख देंगे, सी, तो सी प्लस वन ये हो गया। अब देखिए ये भी वही आ रहा है, ये भी वही आ रहा, तो हमको क्या दिख रहा है, सिंस हमें ये दिख रहा है कि लिमिट, ठीक है जी, एक्स टेंस टू सी या अप्रोचेस टू भी बोलते हैं इसको, एच एक्स किसके इक्वल आ गया, एच सी के इक्वल आ गया। तो ये फंक्शन भी क्या है, सो जो एच ऑफ एक्स है is also a continuous function, ठीक है, ये भी क्या है जी, कंटिन्यूअस है, कंटिन्यूअस फंक्शन है। डन है बात, शॉर्ट में ऐसे लिख दिया फंक्शन को कहां पर, at x equal to c पर, and c belong to any real number. यहाँ पे भी आप ऐसे लिख सकते हैं, यहाँ पे इस लाइन के आगे, ठीक है, ये चीज लिख सकते हैं। क्लियर है। तो आपका ये भी यानी कि कंटिन्यूस आ गया, इसको जी ऑफ एक्स माना था, ये भी कंटिन्यूस आ गया, इसको एच ऑफ एक्स माना था, तो इनका जो सब्ट्रैक्शन आएगा, ठीक है, सो हम बोलेंगे फाइनली, ठीक है, सो सो हम बोलेंगे क्या कि जो एफ ऑफ एक्स है फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट से ध्यान रखना, फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट से ध्यान रखना, फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट से हम क्या बोल रहे हैं, हम ये बोल रहे हैं f of x equal to क्या था, mod x minus mod x plus one था, ठीक है जी। तो f of x equal to इसका मॉड एक्स का मतलब क्या था आपका, जी एक्स, ठीक है, यानी कि g of x, g of x and इसका मतलब क्या था, एच ऑफ एक्स था। ये आप देखिए ना ऊपर मान रखा हमने ये चीजें, ठीक है, तो ये चीज हो गई। तो अभी मैंने कहा भी आपको बुक से मैंने बताया था, ठीक है, पेज नंबर ही बताया था, ये देखिए कि एक फंक्शन एफ और एक फंक्शन जी है, अगर माइनस करेंगे तो क्या होगा, कंटिन्यूस होगा उस पॉइंट सी पर। तो यहाँ पे एक फंक्शन आपका जी है, एक फंक्शन एच है, तो ये भी क्या होगा आपका कंटिन्यूस होगा, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं देयरफॉर या हेंस, जो भी आप लिखना चाहें, ठीक है, देयरफॉर एफ एक्स, ठीक है, f x is also a continuous, ठीक है, ऑल्सो अ कंटिन्यूस फंक्शन, ठीक है, continuous function at x equal to कहाँ पर, सी पर, ठीक है, and c belongs to R, आप ऐसा लिख सकते हैं। सी कहाँ पे बिलोंग कर रहा, आर पे। तो हमें क्या पूछा था उसने, हमें पूछा था find all the point of discontinuity. तो यहाँ पे तो डिसकंटिन्यूटी कहीं आ ही भी नहीं रहा है, सब जगह क्या आ रहा है, कंटिन्यूस आ रहा है, एवरीवेयर इज कंटिन्यूस। तो हम लिखेंगे हैंस, ठीक है, आप लिख सकते हैं कि हैंस, हैंस कि यहाँ पर, ठीक है, there is, there is no point, ठीक है, there is no point at which, at which जहां पर, at which f x is discontinuous, f x is discontinuous, ऐसा यहां पर कोई भी पॉइंट नहीं है जी जहां पर क्या हो, जो आपका फंक्शन है एफ एक्स वो डिसकंटिन्यूअस हो, there is no point of discontinuity, ऐसे भी आप लिख सकते हैं। पता चला ना क्यों होगा एफ एक्स, क्योंकि ये कंटिन्यूअस है, ये कंटिन्यूअस है। तो अभी आपको बुक में मैं बार बार बता रहा हूं कि अगर आप माइनस करेंगे फंक्शन को या प्लस करेंगे तो फिर भी वो कंटिन्यूअस ही आएगा। इस तरह इसके आपकी ये पूरी एक्सरसाइज खत्म हो गई। ये क्वेश्चन नंबर 34 आपका लास्ट और मैंने सिंपल तरीके से आपको बताया, आप ऐसी करो तो अच्छा रहेगा। Thank you so much for watching this video.